हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरी यूट्यूब चैनल Market Gyan में। आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं रेलवे सेक्टर के दो स्टॉक्स के बारे में, आईआरसीटीसी और IRFC. आईआरसीटीसी के लिए एक बहुत बड़ी नेगेटिव न्यूज़ निकल के आ रही है। जैसा कि आपको पता ही था कि एक बारी जब 50% रेवेन्यू शेयरिंग की सरकार की तरफ से फैसला लिया गया था, उसके बाद शेयर में बहुत बड़ा करेक्शन देखने को मिला था और कुछ ऐसी ही न्यूज़ निकल के आ रही है जो कि कल के मार्केट सिनेरियो में यानी कि सोमवार को हो सकता है एक नेगेटिव इम्पैक्ट क्रिएट कर दे आईआरसीटीसी के लिए। वहीं IRFC के लिए एक बहुत बड़ी पॉजिटिव न्यूज़ है जो मैं आपको बताने वाला हूं, लेकिन मैं ये नहीं बोल रहा हूं कि उससे आपको सर्किट देखने को मिलेगा, लेकिन पॉजिटिव न्यूज़ दो निकल के आ रही है IRFC के लिए। तो वीडियो अच्छी लगे तो लाइक जरूर कर दीजिएगा, चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो तो सब्सक्राइब भी जरूर कर दीजिएगा। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बात कर लेते हैं आईआरसीटीसी के बारे में। आईआरसीटीसी में अगर आप देखोगे फ्राइडे का मार्केट सिनेरियो तो 757 के आसपास की क्लोजिंग आईआरसीटीसी में देखने को मिली थी और करीबन 0.13% का नेगेटिव मूवमेंट, यानी एक टाइप से यहाँ पे आपको एट पार पर ही क्लोजिंग देखने को मिली थी आईआरसीटीसी की। अब यहाँ पे आपको पता ही है कि जब से शेयर में स्प्लिट हुआ है पिछले 6 महीने में अगर आप यहाँ पे देखोगे तो 10% के आसपास के ही रिटर्न है, जबकि ये शेयर एक ऐसा शेयर है जो अपने शेयर होल्डर को 60%, 70%, 90% ऐसे रिटर्न्स देते हुए आया है, इससे भी ज़्यादा है। तो यहाँ पे अगर आप देखोगे जब से स्प्लिट हुआ उसके बाद से आपको कंसोलिडेशन ही देखने को मिल रहा है। उसके पीछे एक खबर निकल के आई थी कि सरकार यहाँ पे चाहती है कि जो भी आईआरसीटीसी रेवेन्यू जनरेट करेगी उसका 50% वो सरकार के साथ शेयर करेगी। तो उसके बाद अगर आप देखोगे करीबन 19 से 20% के आसपास का करेक्शन यानी कि नेगेटिव मूवमेंट एक ही दिन के अंदर देखने को मिल गया था आईआरसीटीसी में। तो डेफिनेटली ये जो खबर थी वो काफ़ी नेगेटिव इम्पैक्ट क्रिएट कर रही थी। अब यहाँ पे मैं आपको जो खबर बताने वाला हूँ वो भी एक बहुत बड़ी नेगेटिव न्यूज़ है और आईआरसीटीसी के शेयर होल्डर के लिए एक बहुत बड़ा धक्का निकल के आ सकता है। यहाँ पे आप देखो, taking over from IRCTC, Indian Railways to open 100 food plaza at the station. जैसा कि आपको पता ही है कि आईआरसीटीसी का जो मेन बिजनेस है, एक तो टिकट बुकिंग है, एक कैटरिंग है, और यहाँ पे कुछ दिनों पहले आपको एक खबर देखने को मिली थी कि आईआरसीटीसी जो फूड प्लाजाज हैं वो स्टेशंस पे बनाने वाली है और वहाँ पे कुक्ड फूड सर्व करने वाली है। तो डेफिनेटली उस टाइम पे एक अच्छी न्यूज़ थी, पॉजिटिव न्यूज़ थी कि बिजनेस को और अपग्रेड कर रहे हैं। लेकिन अब अगर यहाँ पे देखोगे तो आईआरसीटीसी से ये फैसिलिटी छीन कर इंडियन रेलवेज ने खुद से रिस्पॉन्सिबिलिटी ले ली है और यहाँ से ये जो कॉन्ट्रैक्ट टाइप का सिनेरियो था वो आईआरसीटीसी से ले लिया है और यहाँ पे बोला है कि अब वो खुद से स्टेशंस पे 100 न्यू फूड प्लाजा ओपन करने वाले हैं। तो एक बहुत बड़ी नेगेटिव इम्पैक्ट क्रिएट करने वाली है आईआरसीटीसी पर। आगे अगर आप यहाँ पे देखो, Taking over from the IRCTC, the Railway Board has given the responsibility of setting up major static commercial units such as food plaza, fast food units and restaurant to the zonal railways. तो यहाँ पे आप देख पा रहे होगे कि आईआरसीटीसी से ये स्पेशलिटी या फैसिलिटी लेकर इन्होंने जोनल रेलवे को दे दी है। उन्होंने बोला है कि हम यहाँ पे खुद से ये सारी फैसिलिटी प्रोवाइड कराने वाले हैं। तो इस पर्टिकुलर सिनेरियो से जो भी रेवेन्यू बनने वाला था, जो तगड़ा रेवेन्यू बनने वाला था, वो सब अब आईआरसीटीसी से जाता हुआ नज़र आ रहा है। तो यहाँ पे अगर आप देखोगे, जब भी आपने आईआरसीटीसी में इन्वेस्ट किया था या फिर अगर आप यहाँ पे देख पा रहे होगे, जो मोनोपोली थी वो एक बहुत बड़ा पॉजिटिव पॉइंट निकल के आती थी आईआरसीटीसी के लिए, सब लोग इसी वजह से इसमें इन्वेस्ट भी करते थे। लेकिन अब अगर आप देखोगे जो सरकार के फैसले निकल के आ रहे हैं वो कुछ ऐसे हैं कि कभी भी जो आईआरसीटीसी की मोनोपोली है वो ख़त्म हो सकती है। और यहाँ से अगर आप देखोगे तो डेफिनेटली एक डर का माहौल भी बना हुआ है कि कभी भी सरकार कोई भी बड़ा फैसला ला सकती है और यहाँ से आईआरसीटीसी के लिए नेगेटिव माहौल क्रिएट हो सकता है आने वाले कुछ टाइम के अंदर अंदर। तो ये जो न्यूज़ मैंने आपको बताई है, हो सकता है कल एक नेगेटिव माहौल क्रिएट कर दे आईआरसीटीसी के लिए। मेरे ख्याल से अब आपको थोड़ा सा इसमें कॉशियस बाइंग ही करनी पड़ेगी, क्योंकि सरकार कुछ भी फैसला ले सकती है और जो मोनोपोली है वो पूरी तरीके से भी ख़त्म कर सकती है, प्राइवेटाइजेशन भी आ ही रहा है। तो डेफिनेटली जो पॉजिटिव सिनेरियोज थे वो थोड़े से कम होते हुए नज़र आ रहे हैं आईआरसीटीसी के अंदर अंदर। तो ये तो बात हो गई आईआरसीटीसी की, सिनेरियो मैंने आपको पूरा बता दिया है। अब हम यहाँ पे बात कर लेते हैं IRFC के बारे में। ये भी एक ऐसा शेयर है जिसमें आपको कोई भी बहुत बड़ा पॉजिटिव मूवमेंट काफ़ी दिनों से, यानी कि जब से आईपीओ आया है तब से नहीं देखने को मिला है। फ्राइडे को भी अगर आप देखोगे पॉइंट टू थ्री परसेंट का नेगेटिव मूवमेंट इक्कीस रुपये पिचहत्तर पैसे पर आपको इसकी क्लोजिंग देखने को मिली है। लेकिन अगर आप यहाँ पर देखो इसके लिए कुछ पॉजिटिव सिनेरियोज बनते हुए नजर आ रहे हैं। यहाँ पे आप देखो, Indian Railways to run over 120 special train to ease the festival rush, check full list here. यानी कि अगर आप देखोगे तो IRFC का जो पूरा सिनेरियो है वो आपको डायरेक्टली लिंक देखने को मिलता है इंडियन रेलवे से। तो अब यहाँ पे करीबन करीबन 120 स्पेशल ट्रेन चलाने वाली है इंडियन रेलवेज, जिसके लिए अगर आप देखो जो होली है उस टाइम पे जो भीड़ होती है उसको कम करने के लिए, तो डेफिनेटली अगर आप देखोगे एक अच्छा या फिर पॉजिटिव खबर है। लेकिन अगर आप देखो तो IRFC जो कि हर चीज़ की यहाँ पे फाइनेंसिंग करती है इंडियन रेलवेज के लिए, तो उसके लिए भी एक बहुत अच्छी पॉजिटिव न्यूज़ है जो कि डायरेक्टली आपको लिंक नज़र आती है।
बाकी सेकंड न्यूज़ पर अगर हम यहाँ पे बात करें तो Indian Railways install solar panels at three stations under the Central Railways Mumbai division. यानी कि अगर आप देखोगे तो इंडियन रेलवे जो कि पूरी तरीके से सोलर बेस्ड रिसोर्सेज पे काम करना चाहती है और थर्मल जो पावर थी वहाँ से शिफ्ट करके renewable energy, green energy, solar energy पे शिफ्ट होना चाहती है, तो वही सेम सिनेरियो आपको रेलवे में भी देखने को मिल रहा है। इन्होंने तीन स्टेशंस जो कि सोलर पैनल वाले हैं वो इंस्टॉल कर दिए हैं सेंट्रल रेलवेज मुंबई डिवीज़न के अंडर। तो डेफिनेटली इस पर्टिकुलर चीज़ के लिए, इस पर्टिकुलर प्रोजेक्ट के लिए भी फाइनेंसिंग जो करते हुए नज़र आया है वो IRFC ही है। तो ये भी एक पॉजिटिव न्यूज़ है IRFC के लिए। लेकिन सबसे बड़ी जो दिक्कत है वो आपको भी पता है कि इसमें जो दिक्कत वाली बात है वो है OFS की, यानी कि ऑफर फॉर सेल की, क्योंकि IRFC में जो प्रमोटर्स की होल्डिंग है वो आपको बहुत ज़्यादा यानी कि 86% के आसपास नज़र आती है। और जब तक ये जो प्रमोटर्स की होल्डिंग है वो कम नहीं होगी तब तक आपको देखने को मिलेगा कि शेयर में मूवमेंट नहीं होगा। और यहाँ पे अब जो कंपनी के पास टाइम बचा है वो केवल डेढ़ साल का बचा है, तीन साल का टोटल टाइम होता है, डेढ़ साल हो चुका है। तो हो सकता है आपको बहुत जल्दी OFS देखने को मिल जाए और यहाँ से उसके बाद अगर आप देखोगे तो आपको एक अच्छा मूवमेंट देखने को मिल सकता है मेरे अकॉर्डिंग। तो अगर आपने अभी तक पोजीशन अपनी होल्ड की है तो डेफिनेटली मेरे अकॉर्डिंग OFS तक का वेट तो आपको ईजिली करना चाहिए, क्योंकि उसी के बाद इसकी पिक्चर आपको सही लगेगी। तब तक आपको ये ऐसे ही छोटे-मोटे मूवमेंट दिखाते रहेगा, कोई भी बड़ा मूवमेंट नहीं आएगा। तो मैंने दोनों शेयर के बारे में आपको बता दिया है, दोनों में ही जो न्यूज़ थी वो बता दी है। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो तो सब्सक्राइब भी जरूर कर दीजिएगा। धन्यवाद।